चलिए, इस श्लोक को हमने समझा, आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है, विद्या विवादाय धनम मदाय, शक्ति परेशां परिपीडनाय, खलस्य साधोर्विपरीतमेतद् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। ये श्लोक है। और इस श्लोक में आप देख रहे हैं विभिन्न पद जो हैं चतुर्थी विभक्ति अर्थात संप्रदान कारक से संबंधित पद हैं। तो संप्रदान कारक से संबंधित पद कौन कौन से हैं, ये आप पहले पहचान लीजिए। तो संप्रदान कारक से संबंधित जो पद हैं वे हैं विवादाय, मदाय, परिपीडनाय, ज्ञानाय, दानाय, रक्षणाय। ये पद जो हैं संप्रदान कारक से संबंधित अर्थात चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग यहाँ हुआ है। तो संप्रदान कारक युक्त पदों की हमने पहचान कर ली। आइए अब श्लोक में जो संधि युक्त पद हैं उन पद को, उन पदों को देखते हैं। आप देखते हैं साधोर विपरीत में तद, यह जो पद है संधियुक्त है, इसको आप अलग कर दीजिए। जो लंबा शब्द दिख रहा है, संभावना यह होती है कि वहां संधि होगी, और उन पदों को आप अलग कर लीजिए तो चीजें जो है आपके लिए सरल हो जाएंगी। तो इस पद को हम अलग करते हैं, देखते हैं। साधोह धन विपरीतम धन एतद, ऐसा कर लीजिए तो ये अलग अलग हो गया। तो यहाँ साधोह साधु धन विपरीतम धन एतद, साधु यहाँ पर विसर्ग संधि हुआ, फिर विपरीतम धन एतद, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। तो इस तरह से हम इसके जो कठिन शब्द हैं उनको अलग कर लिए। अब विभिन्न जो पद हैं इन पदों के अर्थ देखते हैं। विद्या मतलब विद्या, विवादाय मतलब विवाद के लिए, धनम धन या राशि या वित्त, मदाय मतलब मद या अहंकार या घमंड या दर्प, शक्ति शक्ति, परेशान दूसरों के, परिपीडनाय दुख देने के लिए, खलस्य दुष्ट के, साधु साधु या सज्जन, विपरीतम अर्थात विपरीत, एतद मतलब यह, ज्ञानाय ज्ञान के लिए, दानाय दान के लिए, च और रक्षणाय रक्षण के लिए।
ये इस श्लोक में प्रयुक्त विभिन्न पदों के शब्दार्थ हमने देख लिए। अब इसके आधार पर आइए इस श्लोक का अर्थ बनाते हैं। श्लोक पढ़ते हैं एक बार। विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशान परिपीडनाय खलस्य साधोर विपरीत मेतद ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। अर्थ होगा, विद्या विवादाय धनम मदाय, दुष्ट व्यक्ति की विद्या। देखिए, यहाँ पर खलस्य शब्द जो नीचे पंक्ति में आया है, इसको हम क्या करेंगे, पहले लेते हैं। तो खलस्य दुष्ट व्यक्ति की या दुष्ट की विद्या विवादाय, विद्या जो है विवाद के लिए होती है, धनम मदाय, धन जो है मद या अहंकार के लिए होती है, शक्ति परेशान परिपीडनाय, और दुष्ट व्यक्ति की जो शक्ति होती है वो दूसरों को पीड़ा देने के लिए होती है। साधो विपरीत मेतद, और जो सज्जन होते हैं उनकी जो ये विद्या है, धन है और शक्ति है, ये इसके विपरीत किन किन चीजों के लिए होता है। सज्जन की जो विद्या होती है वो ज्ञान के लिए होती है, सज्जन का जो धन होता है वह दान के लिए होता है, और सज्जन की जो शक्ति होती है वो दूसरों की रक्षा करने के लिए होती है। तो दुष्ट व्यक्ति की विद्या विवाद के लिए, धन अहंकार के लिए, शक्ति दूसरों को पीड़ा देने के लिए होती है। इसके विपरीत सज्जन की विद्या जो है ज्ञान के लिए होती है, धन जो है दान के लिए होती है, शक्ति जो है रक्षण के लिए होती है। ये इस श्लोक का अर्थ हुआ। इस श्लोक से संबंधित विभिन्न प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे एक तो इस श्लोक में प्रयुक्त विभिन्न संप्रदान पदों की पहचान करें, इसका उत्तर मैंने बता दिया आपको पहले ही। और फिर अब कहेंगे कि वित्तम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, अर्थात वित्त के अर्थ में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है। तो वित्त के लिए प्रयुक्त हुआ है यहाँ पर धनम। वित्तम इति पदस्य अर्थे अस्मिन् श्लोके धनम इति पदम प्रयुक्तम। इसी तरह से हम कहेंगे अन्यसाम, अन्यसाम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, तो अन्यसाम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके परेशाम इति पदम अस्ति, अर्थात अन्यसाम इस पद के लिए परेशाम यह इस पद का प्रयोग इस श्लोक में किया गया है। इसका अर्थ होता है दूसरों के।
अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त अव्यय पदम चिनुत, अर्थात इस श्लोक में प्रयुक्त अव्यय पद को चुनकर लिखो। तो इसका तो आप देखते हैं पूरे श्लोक में आप देखें तो एक अव्यय पद का प्रयोग हुआ है और वो अव्यय है च। कभी-कभी यह पूछा जाता है कि अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त अर्जनाय इति पदस्य विलोम पदम किम प्रयुक्तम। अर्जनाय मतलब अर्जित करने के लिए, इसके विपरीत में अर्थात इसके विलोम में, कभी विलोम पदम कहा जाता है, कभी विपर्यय पदम कहा जाता है। तो विलोम पद क्या है या विपर्यय पद क्या है, ये आपको इस श्लोक में से चुनकर लिखना है। तो अर्जनाय यह पद दिया हुआ है और इसका विलोम जो है श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ ये आप देखेंगे। तो आप देखेंगे पूरे श्लोक में तो एक पद है जो अर्जनाय अर्थात लेने के लिए, तो लेने के लिए मतलब कि अर्जनाय हो गया, तो देने के लिए अर्थ में कौन सा है, तब देखते हैं वहां पर दानाय। तो अर्जनाय का विलोम पद, अर्जनाय इति पदस्य विलोम पदम अस्मिन् श्लोके दानाय इति पदम प्रयुक्तम, अर्थात अर्जनाय इस पद के विलोम अर्थ में इस श्लोक में प्रयुक्त पद है दानाय, ऐसा कह सकते हैं। और आप इस तरह से इस श्लोक से संबंधित विभिन्न प्रश्न जो पूछे जाएंगे इनका भली भांति आप उत्तर देने में समर्थ हो सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्रोधात् भवति सम्मोहः, सम्मोहात् स्मृति विभ्रमः, स्मृति भ्रंशात् बुद्धिर्नाशो, बुद्धिर्नाशात् प्रणश्यति। इस श्लोक में अपादान कारक की प्रधानता है। अपादान कारक से युक्त विभिन्न पद इस श्लोक में प्रयुक्त हुए हैं। कौन-कौन से पद हैं, आइए उन्हें पहले देखते हैं। क्रोधात, सम्मोहात, स्मृति भ्रंशात, बुद्धिर्नाशात, ये पद अपादान कारक से संबंधित हैं। अपादान कारक अर्थात पंचमी भक्ति युक्त ये जो पद हैं। इसके पश्चात हम देखते हैं इस पाठ श्लोक में जो पद आए हैं उन पदों के अर्थ को देखते हैं, अर्थात शब्दार्थ देखते हैं। क्रोधात क्रोध से, भवति भूधातु है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है, इसका अर्थ होता है होता है। सम्मोह, सम समधन मोह इति सम्मोह, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है, इसका अर्थ होता है अज्ञान।
सम्मोहात, सम्मोह से अर्थात अज्ञान से, स्मृति विभ्रम, स्मृति विभ्रम होता है अर्थात स्मृति का नाश होता है। स्मृति भ्रंशात और स्मृति के नष्ट होने से बुद्धिर्नाशो, बुद्धि का नाश होता है। बुद्धिर्नाशात, बुद्धि के नाश हो जाने से प्रणश्यति, मनुष्य ही नष्ट हो जाता है। आइए श्लोक का अर्थ देखते हैं। आ, क्रोध शब्द, क्रोध में पंचमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। सम्मोहात, यहां भी पंचमी विभक्ति का प्रयोग है। सम धन मोह धन पंचमी विभक्ति, एक वचन। क्रोधात, क्रोध से, तो सम्मोहात भ, क्रोधात भवति सम्मोहः, अर्थात क्रोध से सम्मोह होता है, अर्थात अज्ञान होता है। अर्थात जब व्यक्ति क्रोध करता है तब बुद्धि, उसकी बुद्धि का नाश हो जाता है। अर्थात क्रोध की अवस्था में सही क्या है, गलत क्या है, इसका व्यक्ति को भान नहीं रहता है और इस तरह से उसकी बुद्धि का नाश हो जाता है। क्यों? क्योंकि उस पर अज्ञानता का आवरण चढ़ जाता है। इसलिए कहा गया क्रोधात भवति सम्मोहः, क्रोध से अज्ञान होता है। सम्मोहात स्मृति विभ्रमः, और व्यक्ति जब क्रोध में हो जाता है तो अज्ञान का आवरण उस पर चढ़ जाता है और अज्ञान का आवरण जब व्यक्ति के मस्तिष्क पर छा जाता है तब उसको अच्छे और बुरे का ज्ञान नहीं रहता है। अर्थात उसकी तो जो स्मरण शक्ति है, उसकी जो याददाश्त है, वह क्या हो जाता है? वह नष्ट हो जाता है। फिर वह अच्छा क्या है, बुरा क्या है, इसका ध्यान, उसका भान वह नहीं रख पाता है, उसे नहीं रहता है। स्मृति भ्रंशात, और इस तरह से स्मरण शक्ति नष्ट हो जाने पर बुद्धिर्नाशो, व्यक्ति का बुद्धि जो है वह नष्ट हो जाता है। अर्थात ऐसी स्थिति में व्यक्ति अपने विवेक का उपयोग नहीं कर पाता है, क्योंकि उसको पता ही नहीं चलता है कि सही क्या है और गलत क्या है। केवल और केवल वह क्रोध के वशीभूत हो जाता है। बुद्धिर्नाशात, और बुद्धि के नष्ट हो जाने पर, अर्थात ऐसी अवस्था में जब व्यक्ति क्रोध से हो तो ऐसी स्थिति में वो उसको अज्ञान हो जाता है और अज्ञान के कारण से उसकी स्मरण शक्ति का नाश हो जाता है और स्मरण शक्ति के नाश हो जाने से बुद्धि कार्य नहीं करती है। और बुद्धि जब किसी व्यक्ति का कार्य न करे, व्यक्ति का मतलब क्या है? व्यक्तयते इति व्यक्ति, अर्थात जो व्यक्ति अपने आप को अभिव्यक्त कर पाता है वो व्यक्ति कहलाता है। व्यक्ति की विशेषता तभी है जब उसके पास बुद्धि है, और यदि कोई व्यक्ति बुद्धिहीन है तो बुद्धिहीन मनुष्य वो तो पशु के समान हो गया।
तो बुद्धिर्नाशात, बुद्धि के नष्ट हो जाने पर प्रणश्यति, अर्थात उस व्यक्ति का ही नाश हो जाता है। अर्थात उसको क्या है अच्छा है, क्या है बुरा है, वह क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, क्या उसे करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इसका कुछ भी ज्ञान नहीं होता है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति का जो मान सम्मान होता है वो सब नष्ट हो जाता है और मान सम्मान के नष्ट हो जाने पर व्यक्ति स्वयं नष्ट हो जाता है। तो यह श्लोक का भावार्थ हुआ। आइए इसके अर्थ को देखते हैं। क्रोधात भवति सम्मोहः, सम्मोहात स्मृति विभ्रमः, स्मृति भ्रंशात बुद्धिर्नाशो, बुद्धिर्ना बुद्धिनाशात प्रणश्यति। क्रोध से अज्ञान होता है, अज्ञान से स्मृति अर्थात स्मरण शक्ति का नाश होता है, स्मरण शक्ति के नष्ट हो जाने से बुद्धि का नाश हो जाता है और बुद्धि के नष्ट हो जाने से मनुष्य नष्ट हो जाता है। ये श्लोक का अर्थ हुआ। श्लोक से संबंधित आ, किसी वाक्यांश का किसी परीक्षा में अर्थ पूछ, पूरा श्लोक का अर्थ पूछा जा सकता है। एक दूसरा, किसी वाक्यांश का अर्थात किसी एक अंश का, जैसे क्रोधात भवति सम्मोहः अस्मिन् पदस्य अर्थम लिखत, ऐसा कहा जा सकता है। अर्थात क्रोधात भवति सम्मोह, इस पद का अर्थ आप लिखिए, यह बताइए। तब आपको केवल इतने का अर्थ बताना है। तो आपको बताना है क्रोध से अज्ञान होता है, इतना कहना है। कभी-कभी यह एक वाक्य ही दिया जाए, क्रोधात भवति सम्मोहः, अस्मिन् वाक्ये क्रियापदम किम अस्ति, या कहा जा सकता है क्रोधात भवति सम्मोहः अस्मिन् वाक्ये कर्ता पदम किम अस्ति। तब आपको इसका पहचान करना है। क्रिया क्या है? क्रिया है भवति, भूधातु भी आपको बताया था। भूधातु लट लकार प्रथम पुरुष का रूप है। भू को भव होता है, भू मतलब होना, लट लकार प्रथम पुरुष में इसका रूप बनता है। भवति भवतः भवन्ति, अब आप जानते हैं भाई, भवति भवतः भवन्ति, भवसि भवतः भवत भवामि भवावह भवामः, ये लट लकार का रूप होता है। तो यहाँ पर प्रथम पुरुष एक वचन का रूप दिया है भवति। ये क्या हुआ? ये धातु रूप हुआ। इसी धातु रूप को हम क्या कहते हैं? इसी को हम क्रिया, धातु को ही हिंदी में क्या कहा जाता है? क्रिया कहा जाता है। तो यहाँ क्या पूछा गया है? अस्मिन् वाक्ये क्रोधात भवति सम्मोहः, अस्मिन् वाक्ये किम क्रियापदम प्रयुक्तम, कौन सा क्रियापद प्रयुक्त हुआ है? तो क्रोधात भवति सम्मोहः अस्मिन् वाक्ये प्रयुक्त क्रियापदम अस्ति भवति। हो गया। इसे संबंधित दूसरा प्रश्न पूछा गया था, क्रोधात भवति सम्मोहः अस्मिन् वाक्यस्य कर्ता पदम किम अस्ति? तो क्रोधात भवति सम्मोहः अस्मिन् वाक्यस्य कर्ता पदम अस्ति सम्मोहः।
क्रोधात, ये क्या है? ये अपादान कारक है, ये कर्ता नहीं है। तो कर्ता की पहचान क्या है कि कर्ता की पहचान है कि जिसमें प्रथमा विभक्ति का प्रयोग हुआ है, वह पद जो है कर्ता विभक्ति है, वह पद जो है कर्ता पद होता है। तो यहाँ क्रोधात भवति सम्मोह, इसमें सम्मोह जो कहा जा रहा है इसमें प्रथमा विभक्ति का प्रयोग हुआ है, इसलिए इसका कर्ता पद है सम्मोह। तो ये तो कर्ता और क्रिया से संबंधित बातें हो गई। कभी यह कहा जा सकता है कि अस्मिन् श्लोके नष्टम इति पदस्य पर्याय पदम किम प्रयुक्तम, अर्थात इस श्लोक में नष्टम अर्थात नाश, इस शब्द का पर्याय पद कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है। तो पूरे श्लोक को आप देखिए और वहां से नष्टम इस अर्थ को बताने वाला कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है, इसका आपको चयन करना है। तो हम पाते हैं यहां नष्टम का पर्याय पद प्रयुक्त हुआ है नासः, अर्थात नाश। तात्पर्य क्या होता है? नष्ट होना, समाप्त होना। तो इस तरह से श्लोक पर आधारित श्लोक पर आधारित जो विभिन्न प्रश्न पूछे जाते हैं, चाहे वो अनुवाद से संबंधित हो, चाहे भावार्थ हो, चाहे श्लोक का किसी वाक्यांश का अर्थ पूछा जाए या किसी वाक्यांश पर आधारित कर्ता पूछा जाए, क्रिया पूछा जाए, विशेषण पूछा जाए, विशेष्य पूछा जाए, या अव्यय पद पूछा जाए, या पर्याय पूछा जाए, या विपर्याय पूछा जाए, इन सभी चीज़ों के लिए हमें अपनी तैयारी रखनी है, सबकी समझ हमें विकसित करनी है। तो निश्चित रूप से आप इस श्लोक को समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अलसस्य कुतो विद्या, अलसस्य कुतो विद्या, अविद्यस्य कुतो धनम, अधनस्य कुतो मित्रम, अमित्रस्य कुतः सुखम। इस श्लोक में संबंध कारक की प्रधानता है, अर्थात षष्ठी विभक्ति से युक्त विभिन्न पद इस श्लोक में प्रयुक्त हुए हैं। कौन-कौन से पद हैं जो संबंध कारक अर्थात षष्ठी विभक्ति को व्यक्त करने वाले हैं? तो वे पद हैं अलसस्य, अविद्यस्य, अधनस्य, अमित्रस्य। ये वे पद हैं जो षष्ठी विभक्ति युक्त पद हैं, अर्थात इनमें संबंध कारक है या संबंध को बताने वाले ये पद हैं।
श्लोक में जो विभिन्न पद प्रयुक्त हुए हैं, आइए उनके अर्थ देखते हैं। अलसस्य अलसस्य मतलब आलसी व्यक्ति का। कुतो कुतो का मतलब होता है कहाँ। विद्या विद्या ये बुद्धि। अविद्यस्य, विद्या का। कुतो, कहाँ। धनम, धन। अधनस्य, धनहीन का। कुतो, कहाँ। मित्रम, मित्र। अमित्रस्य, मित्रहीन का। कुतः, कहाँ। सुखम, सुख। ये श्लोक में जो विभिन्न पद हैं, इसका शब्दार्थ हमने देखा। और आइए अब इसके पश्चात श्लोक का अर्थ क्या होगा। अलसस्य कुतो विद्या, आलसी व्यक्ति को विद्या प्राप्त नहीं होता है। जो व्यक्ति अकर्मण्य होता है, जो व्यक्ति कार्य में आलस्य दिखाता है, जो व्यक्ति कार्य के लिए प्रवृत्त नहीं होता है, अर्थात जो व्यक्ति जो है परिश्रम नहीं करता है, कर्म नहीं करता है, ऐसे व्यक्ति को क्या विद्या प्राप्त होगा? यदि वो कुछ जानता भी होगा तो उन चीजों को क्या हो जाएगा, वो भूल जाएगा, विस्मृत हो जाएगा। अलसस्य कुतो विद्या, जो आलस्य करता है, जो कार्य करने में, कार्य को सीखने में जो आलस्य करता है, उस व्यक्ति को विद्या प्राप्त नहीं होती है। अविद्यस्य कुतो धनम, और जो व्यक्ति विद्या से हीन होता है, अर्थात जो किसी कार्य को नहीं जानता है, जानते हुए भी नहीं करना चाहता है, ऐसे व्यक्ति को धन प्राप्त हो सकता है क्या? नहीं। इसीलिए कहा गया अविद्यस्य कुतो धनम, अर्थात विद्याहीन को धन प्राप्त नहीं होता है। अर्थात विद्याहीन को धन कहां से प्राप्त होगा? उसको प्राप्त धन प्राप्त नहीं हो सकता है। अधनस्य कुतो मित्रम, और जिस व्यक्ति के पास धन नहीं हो उसका कोई मित्र होगा क्या? नहीं, नहीं हो सकता है। तो जो व्यक्ति धनहीन होता है, धनहीन है अर्थात जब देखो तब किसी भी व्यक्ति के सामने हाथ फैलाते रहता है, तो ऐसे व्यक्ति को कोई पसंद करेगा क्या? नहीं ना। तब ऐसे व्यक्ति का कोई मित्र बनना चाहेगा? नहीं। तो ऐसा व्यक्ति जो है मित्रों से हीन हो जाता है, अर्थात कोई उसका मित्र बनना नहीं चाहता है। अमित्रस्य कुतः सुखम, और जिस व्यक्ति का इस संसार में कोई मित्र नहीं होता है, मित्र किसको कहेंगे? मित्र वह है जिससे हम अपनी मन की बातें साझा कर सकते हैं, अपने सुख दुख को अभिव्यक्त कर सकते हैं। सुख है तब भी अभिव्यक्त करेंगे, दुख है तब भी अभिव्यक्त करेंगे।
तो जिस व्यक्ति का कोई मित्र ही नहीं हो, कोई उसकी बात को सुनने वाला ही ना हो, तब क्या वह व्यक्ति सुखी रह सकता है? नहीं। इसलिए कहा गया है अमित्रस्य कुतः सुखम, मित्रहीन को सुख कहाँ। श्लोक का अर्थ है अलसस्य कुतो विद्या, अविद्यस्य कुतो धनम, अधनस्य कुतो मित्रम, अमित्रस्य कुतः सुखम। आलसी व्यक्ति को विद्या प्राप्त नहीं होती है, विद्याहीन को धन की प्राप्ति नहीं होती है, और धनहीन व्यक्ति का मित्र नहीं होता है, और मित्रहीन को सुख की प्राप्ति नहीं होती है। श्लोक से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे दुखम अस्मिन् पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। दुख इस पद का विलोम या विपर्यय इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? प्रश्न सरल है। हाँ, उत्तर क्या होगा? बिल्कुल सही, दुखम का विलोम पद इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है, वह है सुखम। प्रश्न पूछा जा सकता है, अस्मिन् श्लोके किम अव्यय पदम प्रयुक्तम, इस श्लोक में कौन सा अव्यय पद प्रयुक्त हुआ है? तो यहां आप देख रहे हैं, पूरा श्लोक आप देखें तो कुतो यह जो शब्द आया है, वस्तुतः ये कुतः इसका मूल रूप है। कुतो विद्या कहे हैं, यहां पर संधि है, संधि विच्छेद करने के लिए कहा जा सकता है कुतो विद्या। तो क्या कहेंगे? कुतः धन विद्या इति कुतो विद्या, यहां पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। इसी तरह से कुतो धनम, कुतः धन धनम, यहां भी विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। कुतो मित्रम, कुतः धन मित्रम, यहां विसर्ग संधि हुआ। तो इस तरह से जहां जहां कुतो शब्द आया है वो सभी क्या है, वो कुतः का रूप है। तो अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त अव्यय पदम अस्ति कुतः। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है, शैले शैले न माणिक्यम मौक्तिकम न गजे गजे साधवो न ही सर्वत्र चंदनम न वने वने। ये श्लोक है और इस श्लोक में अधिकरण कारक की प्रधानता है। विभिन्न पदों में अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है। वे पद हैं शैले शैले, गजे गजे, वने वने, ये ऐसे पद हैं जिनमें अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है। शब्दार्थ देखते हैं। शैले शैले मतलब प्रत्येक, शैले मतलब पर्वत पर, और शैले शैले मतलब पर्वत पर्वत पर, अर्थात विभिन्न पर्वतों पर। माणिक्यम मतलब मणि, मौक्तिकम मोती, न न मतलब होता है नहीं, यह अव्यय पद है। और गजे गजे, गज मतलब होता है हाथी, और गजे मतलब हाथी पर, हाथी हाथी पर, अर्थात हाथियों पर, सभी हाथियों पर या विभिन्न हाथियों पर। साधवो, तो साधव यह रूप है, साधु शब्द है, बहुवचन का रूप है। साधु साधौ साधवः, ये इसका रूप बनता है। तो यहाँ पर प्रथम विभक्ति बहुवचन का यह रूप है, न का मतलब नहीं, और ही यह निश्चय सूचक अव्यय पद है। सर्वत्र सब स्थानों पर, चंदनम चंदन, न मतलब नहीं, वने वने, वन मतलब वन या जंगल, वने वन में, वने वने जंगलों में या वनों में, विभिन्न वनों में। तो ये तात्पर्य हुआ इसका, ये शब्दार्थ हुए। आइए श्लोक के अर्थ देखते हैं। श्लोक है, शैले शैले न माणिक्यम मौक्तिकम न गजे गजे, साधवो न ही सर्वत्र चंदनम न वने वने। श्लोक का अर्थ है, प्रत्येक पर्वत पर मणि नहीं होता है, प्रत्येक हाथी के मस्तक पर मोती नहीं होता है, सभी जगह सज्जन नहीं होते हैं और प्रत्येक वन में चंदन नहीं होते हैं। प्यारे बच्चों, आप चंदन के विषय में जानते हैं। चंदन ऐसा वृक्ष है जो सभी स्थानों पर नहीं पाया जाता है। यह केवल और केवल मलय पर्वत पर पाया जाता है। चंदन की प्रकृति अत्यंत शीतल होती है और चंदन वृक्ष से होकर जो वायु बहती है उसमें शीतलता होती है। इसलिए मलय पर्वत से जो वायु बहती है, इसकी प्रवृत्ति होती है कि वो शीतल होता है। कहा जाता है मलयानिल कहा जाता है। अनिल मतलब होता है हवा या वायु। तो मलय पर्वत से चलने वाली जो वायु है वह चंदन के कारण, चंदन के प्रभाव के, चंदन की शीतलता के कारण से वहां से बहने वाली वायु यह शीतल प्रवृत्ति की होती है। लेकिन यह चंदन का वृक्ष सभी स्थानों पर नहीं पाया जाता है। यह पाया जाता है केवल और केवल मलय पर्वत पर।
श्लोक से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे पाषाणे इति पदस्य पर्याय पदम श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। तो पाषाणे मतलब पत्थर पर, और इसके अर्थ में, इसके पर्याय के रूप में कौन सा पद श्लोक में प्रयुक्त हुआ है? तो पाषाणे इति शब्दस्य पर्याय पदम श्लोके प्रयुक्त पदमस्ति शैले। ऐसे पूछा जा सकता है, विपर्यय, विलोम शब्द पूछा जा सकता है, जैसे दुष्टाः, दुष्टाः इति पदस्य श्लोके किम विपर्यय पदम प्रयुक्तम, अर्थात दुष्ट लोग, इसके विलोम में कौन सा पद श्लोक में प्रयुक्त हुआ है, यह कहा जाए, यह प्रश्न पूछा गया है। तब उत्तर क्या होगा? आप पूरा श्लोक को देखिए, प्रत्येक पदों को देखिए, और कौन सा पद है जो दुष्टाह पद के विपर्यय अर्थात विलोम के रूप में प्रयुक्त हुआ है। तो कौन सा शब्द है? हाँ, बिल्कुल सही, यहां पर प्रयुक्त हुआ शब्द है साधवो या साधवः। श्लोक में जो प्रयुक्त हुआ है शब्द साधवो न, तो यहां पर संधि पद है, ये संधि को अलग करेंगे तो होगा साधवः धन न, यहां पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो दुष्टाः इति पदस्य विपर्यय पदम श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति साधवः, ऐसा कह सकते हैं। और इस तरह से आप प्रश्न, श्लोक पर आधारित जो विभिन्न प्रश्न पूछे जाएंगे इनका उत्तर भली भांति आप दे सकते हैं। कब? जब आप पूरे श्लोक को आप समझेंगे तब। चलिए आगे बढ़ते हैं। पापान् निवारयति योजयते हिताय गुह्यं निगूहति गुणान् प्रकटीकरोति आपद्गतं च न जहाति ददाति काले सन्मित्रलक्षणमिदं प्रवदन्ति सन्तः। ये श्लोक है। और अभी तक हम जितने श्लोकों का अध्ययन किए उनमें कारक के बारे में बताया गया था, लेकिन अब यहां हम देखते हैं क्रिया के बारे में बता रहा है, अर्थात क्रिया रूप के बारे में बताया जा रहा है। यहां इस श्लोक में आप देख रहे हैं लट लकार क्रिया का रूप है वर्तमान काल, इससे संबंधित विभिन्न पदों का प्रयोग यहां किया गया है, जैसे निवारयति, योजयते, निगूहति, प्रकटीकरोति, जहाति, ददाति, प्रविदंति, प्रवदंति, ये पद जो हैं लट लकार के पद हैं। तो इसमें अब विभिन्न पदों को देख रहे हैं।
आइए, तो ये सभी पद, अभी जितने पदों को मैंने कहा, ये सभी पद लट लकार से युक्त पद हैं। और श्लोक में आए हुए जो कठिन शब्द हैं उन शब्दों को देखते हैं, यथासंभव उनको सरल करने का प्रयास करते हैं। पहला शब्द है पापान निवारयति। शब्द को अलग कर दीजिए, पापात धन निवारयति इति पापान निवारयति। यहां पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। सन्मित्र लक्षण मिदम, इस शब्द को तोड़ दीजिए, सत धन मित्र लक्षणम धन इदम, सत धन लक्षणमिदम, सत धन मित्र लक्षणम, यहां पर व्यंजन संधि और लक्षणम धन इदम, यहां पर भी व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। श्लोक में जो विभिन्न पद आए हैं उनका अर्थ देखते हैं। पापात मतलब पाप से, निवारयति इसका मतलब होता है रोकता है या बचाता है या दूर करता है। योजयते लगाता है, युक्त करता है। हिताय हित के लिए, कल्याण के लिए। गुह्यम गुप्त, निगुहति छिपाता है। गुणान गुणों को, प्रकटीकरोति प्रकट करता है। आपदगतम अर्थात आपत्ति काल में, अर्थात विपत्ति के समय में। च और न नहीं, जहाति छोड़ता है, ददाति देता है, काले समय में, सत मतलब अच्छा, मित्रम मित्र, लक्षणम लक्षण, इदम ये प्रविदन प्रवदंती कहे हैं, संतः संतों ने। अर्थात ये जो पूरा श्लोक है इसमें आप देख रहे हैं कुछ कठिन पद जो हैं उनको मैं बताना चाहूंगा या जो क्रिया रूप हैं इनको बताना चाहेंगे। निवारयति ये लट लकार प्रथम पुरुष का रूप है। इसी तरह से योजयते, योजय, योज यह धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष का रूप है, आत्मने पद का, आत्मने पद प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। निगुहति गुह, यह इसका मतलब होता है छिपाना, लट लकार प्रथम पुरुष का रूप यहां पर प्रयुक्त हुआ है। और करोति क्री धातु लट लकार प्रथम पुरुष का रूप यहां प्रयुक्त हुआ है। जहाति, जहाति कहते हैं इसका धातु है हा, और ये भी लट लकार प्रथम पुरुष का रूप है। इसका रूप बनता है लट लकार प्रथम पुरुष में जहाति जत्तः जहति, ददाति दा धातु है, प्रवदंती प्र उपसर्ग है, वद धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का यह रूप है। तो इस तरह से हम विभिन्न शब्दों के रूप को देख लिए। अब आइए पूरे श्लोक के अर्थ को देखते हैं। पापान निवार्यति, अर्थात पाप से, देखिए सबसे पहले क्या कहा गया है, नीचे पंक्ति चतुर्थ पंक्ति में क्या कहा गया है, सन्मित्र लक्षण मिदम प्रवदंति संतः, संतों ने अच्छे मित्र के ये लक्षण कहे हैं। क्या क्या लक्षण कहे हैं? वे लक्षण है सभी जो, जो चतुर्थ पंक्ति में जो कहा गया है वो उस बात को हम पहले लेते हैं। संतों ने अच्छे मित्र के ये लक्षण कहे हैं। कौन कौन से लक्षण कहे हैं, यहां से अब लेते हैं। पापान निवार्यति, अच्छा मित्र जो है पापों से बचाता है। योजयते हिताय, और अच्छे कार्य में लगाता है, अर्थात कल्याण के कार्य में लगाता है। गुह्यम निगूहति, और मित्र के गुप्त रखने योग्य बातों को गुप्त रखता है या छिपाता है, उसको प्रकट नहीं करता है। सन्मित्र लक्षण मिदम प्रवदंति संतः, संतों ने अच्छे मित्र के ये लक्षण बताए हैं। कौन कौन से लक्षण बताए हैं? पापान निवार्यति, अच्छा मित्र पापों से दूर रखता है, अर्थात सच्चा मित्र वही है या अच्छा मित्र वही है जो अपने मित्र को गलत कार्यों से या पापों से, पाप कर्मों से बचाता है या उससे दूर रखता है, अर्थात गलत कार्यों को करने से उसको रोकता है। तो पापान निवार्यति, अच्छा मित्र जो है अपने मित्र को बुरे कर्मों से बचाता है, वही सच्चा मित्र का होता है। और सच्चा मित्र क्या करता है? सच्चा मित्र का कार्य है योजयते हिताय, और जो कल्याण का जो कार्य होता है, परोपकार का जो कार्य होता है, इन कार्यों में वह अपने मित्र को लगाता है, अर्थात बुरे कर्मों से बचाता है और अच्छे कार्यों में लगाता है, अर्थात पाप का भागीदारी बनने से उसे बचाता है और पुण्य के कार्यों में उसको संलग्न करता है, अर्थात पुण्य का भागीदारी उसको बनने में प्रोत्साहित करता है। ये होता है अच्छा मित्र। गुह्यम निगुहति, और मित्र के जो छिपाने योग्य बात होता है या गुप्त बात होता है, इसको निगुहति, उसको छिपाता है, अर्थात मित्र के जो बुरी बातें होती हैं उसको लोगों के सामने प्रकट नहीं करता है।
गुणान प्रकटी करोति, वह प्रकट करता है। किसको प्रकट करता है? गुणों को प्रकट करता है। अर्थात मित्र की बुरी बातों को वह छिपा लेता है, अपने तक रख लेता है, उसको अभिव्यक्त नहीं करता है। लेकिन यदि मित्र में यदि कोई अच्छाई है तो उस अच्छाई को या उस गुण को लोगों को वह बताता है, उसका वह प्रसार करता, गुणों का प्रसार करता है और अवगुणों को अपने तक रख लेता है। तो इस तरह से अवगुणों को छिपाते हुए उसके गुणों को अच्छा मित्र जो है अभिव्यक्त करता है। आपद गतम च न जहाती, और मित्र जब कोई आपत्ति में फंस जाता है तब उसको छोड़कर जाता नहीं है। जहाती हा धातु है, इसका तात्पर्य होता है छोड़ना। तो जहाती छोड़ता है, वो मित्र को छोड़ता नहीं है। कब नहीं छोड़ता है? आपदगतम, जब मित्र जो है किसी आपत्ति या विपत्ति या कोई संकट में फंस जाता है, तब ऐसी स्थिति में मित्र को छोड़कर वह जाता नहीं है। ददाति अपितु क्या करता है? वह देता है। क्या देता है? साथ देता है। अर्थात आपत्ति के समय, संकट के समय वह अपने मित्र का साथ देता है। कब? ददाति काले आपदगतम, जब मित्र जो है आप संकटग्रस्त हो जाता है, ऐसे समय में मित्र को छोड़कर वह जाता नहीं है और अपने मित्र का साथ देता है। ये अच्छे मित्र के लक्षण हैं। ऐसा सन्मित्र लक्षणम इदम प्रवदंति संतः, ऐसा संतों ने अच्छे मित्र के लक्षण बताते हुए ये कहा है। तो ये इस श्लोक का भाव हुआ। अर्थ हम देखते हैं इसका। पापान निवारयति योजयते हिताय गुह्यम निगूहति गुणान प्रकटीकरोति आपदगतम च न जहाति ददाति काले सन्मित्र लक्षण मिदम प्रवदन्ति संतः। अच्छा मित्र अपने मित्र को पाप कर्म से रोकता है, हित के कार्यों में लगाता है, मित्र को, मित्र के गुप्त बातों को छिपाता है, उसके गुणों को प्रकट करता है, विपत्ति काल में मित्र को छोड़ता नहीं है, साथ देता है, अर्थात विपत्ति में पड़े मित्र को छोड़कर वह भागता नहीं है। संतों ने सच्चे मित्र के ये लक्षण बताए हैं, अर्थात संत सच्चे मित्र में ये लक्षण होने चाहिए, या कहें कि जिस मित्र में ये लक्षण हो वह सच्चा मित्र है। तो इस तरह से आप इस गुणों, इन गुणों के आधार पर अपने अच्छे और सच्चे मित्रों की पहचान कर सकते हैं। श्लोक से संबंधित कुछ प्रश्न हैं, जैसे अपसारयति अस्मिन् पदस्य विपर्यय पदम, अपसारयति अस्मिन् पदस्य पर्याय पदम, अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? तो अपसारयति का अर्थ क्या होगा? अपसारयति मतलब दूर करता है। इस अर्थ में कोई पद श्लोक में प्रयुक्त हुआ है क्या? तो श्लोक को आप भली भांति देखिए और कोई वैसा अर्थ देने वाला पद है तो उसका चयन कीजिए। तो हम पाते हैं यहाँ कि निवारयति, यह पद जो है यह दूर करता अर्थ को बताता है। तो इसलिए अपसारयति इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति निवारयति। ऐसा आप कह सकते हैं, ऐसा उत्तर दे सकते हैं। संस्कृत में भी उत्तर बता सकते हैं और हिंदी में भी आप उत्तर बताने में समर्थ हो सकते हैं। ऐसे ही यच्छति, यच्छति इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, ये प्रश्न पूछ दिया गया आपसे। तब आपको सबसे पहले क्या करना है, यच्छति मतलब क्या होता है यह जानना है। तो यच्छति का मतलब होता है देना, तो उस अर्थ में कोई शब्द है क्या? अब देखें, यच्छ मतलब होता है देना, यच्छति यह लट लकार प्रथम पुरुष का रूप है, तो देने अर्थ में लट लकार प्रथम पुरुष में कोई पद इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है क्या? देखते हैं, हाँ प्रयुक्त है। कौन सा शब्द है? बिल्कुल सही, यहां पर प्रयुक्त हुआ शब्द है ददाति। तो यच्छति इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति ददाति। तो इस तरह से हम श्लोक का अर्थ भी बता सकते हैं, श्लोक का भावार्थ बता सकते हैं, श्लोक में प्रयुक्त पदों का शब्दार्थ पूछा जाए तो वो बता सकते हैं, या श्लोक से संबंधित पर्याय या विलोम शब्द से संबंधित कोई प्रश्न पूछा जाए तो इसका भी हम उत्तर देने में समर्थ हो सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।